नमस्कार मैं प्रवाकद वेदी आप देख रहे हैं फास्ट न्यूज इंडिया खबर की सुरुगात करते हैं बिहार से जब सीखेगा इंडिया तभी तो बचेगा इंडिया जी हाँ करोना का महाशंग्राम जारी है और इस महाशंग्राम में जो सीखेगा वहीं बचेगा जीहां बिहार के और अंगाबाद जिला देव थाना च्छेतर के ग्राम पंचायत इसरोर के मुखिया पती मनोज सिंग के द्वारा हैंड वास और साबुन वित्रण किया गया साथ हेंड पंपल लोगों का हाथ भी दुलुआया गया क्योंकि सीखे गए इंडिया तभी तो करोना से बचे गए इंडिया मौके पर पंचायत के वाड सदसे योम उपमुखिया महंद्र यादो आवास सहायक राहुल राज योम वाड सदसे संकर राम और ग्रामिर मौजूद रहे जिन्हें करोना वायरस को लेकर सतरकता बनाये रखने के लिए जागरू किया गया देखे डिवरहा से अबजल आलम क कि ये रिपोर्ट के अंदर ग्राम पंचायत इस रोड के मुख्या पति द्वारा अभी अभी हाथ दोने का शाबून और मास का वित्रन किया गया अगली खबर यूपी के बदायू जिले से है जहां बाहर से आए लोगों पर बिसेश ध्यान रखा जा रहा है यूपी के बदायू जिले के बिलसी थाना च्छेतर के जरावन में ग्राम पंचायत सचियू रिसीकान सर्मा ने बताया कि ग्राम जरावन में 35 संदिक्द लोग लागडाउन के चलते बाहर से आए हुए हैं ग्राम वाशियों ने उन्हें अंदर नहीं जाने दिया सूचना मिलते ही ततकाल वहां पहुंचे लोग सेनिटाइजर कर मास्क लगवाए उन्हें लोगों से दूर रहने की हिदायत दी उन्होंने कहा जब तक आपकी जाच नहीं हो जाती तब तक आप ग्राम वाशियों के संपर्क में नहीं आएंगे और दूली बनाए रखेंगे उन सभी लोगों को एक कमरे में के रहने की हिदायत दी गई है देखें बिलसी से अखलेश कुमार की रिपोर्ट उनके लिए शावन बगरा दीजिए तौलिय दीजिए उनको सपाई के सभी इंत्र दीजिए ताकि वो गाह में अच्छे तरह सपाई कर सके एवं जो भी बीमारी से घ्रसित हो उसके लिए मास् जाने तो उस विसे में लेकर कि आपका क्या कहना है कि बाहर कि बाहर से जो व्यक्ति आए जरामन के वह पहुंचे नहीं पहुंचा तो मैं ने देखा जाके पांच्छे लोग थे तो मैंने उनकी सूची बनाई एवं उनसे कहा कि आप एक अलग कमरे में रहेगा जब तक कि उप्ली जा चना हो जाए रहा रहे हां अगली खबर यूप के वाराण एचले से हैं जहां महिलाएं बच्चे भी कर रहे हैं लाकडाऑन का उचित पालन जी यहां यूपई के वाराण वो देश हित के लिए जंग लड़ रहे हैं, देखें सिसर्वा से स्याम सुन्दर बर्मा की ये रिपोर्ट बर्मा कीषिए में रखला उत्राइट से मामाकोर। और इस लगड़न के बारे में आपका क्या कहना है? मुझे तो जो मुझे सरकार ने लगड़न पिया है, ओठीक है, अच्छी है की थोरा हैं, प्हेक्शन काम होगा लेकिन तो कोई लोग इस लागदान कौँ कर रहा है और कोई नहीं कर रहा है, इसलिए किसी लोग का मधिगूरी होगी जो उसकी लिए खानी estimates की लेतो नई लेकी लेकिन इसको थोड़ा मधगार उठाना चाहिए क्योंकि करम चुपकर निए ने हुझा है और जंटा को भड़र को या जन्ता करने के लिए यसका थोरा लोग कश तो छह आइए तो उसे कैसी करणा इन हुझा घर करे तो हुझार एंऐ तरल कम उफिसकार गरा बलॉगाल को थे जम्लें के खान थार के बामने का दो मैं दखption है अपने हम अपना नाम इतय है? हमारा नाम सन्यना बर्मा है भारत सरकान ने जिस तरह से इस महामारी को लेकर पुरिया देश में 21 दिन का लागडाउन के गोषडा के हैं उसके बादे में अपका क्या कहना है? जो गरीब लोग हैं वो क्या खाएंगे? मोधी सरकान ने ये तो बना दिया जिसके घर में गोवू चावर है वो तो खा लेंगे गरीब लोग जो रोज कमाते हैं रोज खाते हैं वो क्या खाएंगे? वो तो खाने के लिए अधा तरस रहे हैं, मर रहे हैं, गरीब लोग जो रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं तो थिक नहीं है, वो तो खाने के लिए तरस रहे है, पानी पीका कैसे जीएंगे, वो तो आधा महामारी से मरते हैं, जो खाएंगे एसे मर जाएंगे, खाने मिने मर जाएंगे. आप इस लावट डाउन का घर में किस तरह पालंग कर रही हैं? हम बाहर नहीं जाते हैं, बाहर नहीं जाते हैं, भर का साफ सफाई करते हैं, बच्चों को नहीं जाने देते हैं, अब खाने, जब खाना होता है तब करते हैं, बच्चों के हाथ दोकर साभून से तभी खाई, नहीं तो बाहर जाओ तो माक से लगा कर जाओ, नहीं तो बाहर म मत जाओ आयो थोड़ा सा यहां से कुछ बच्चों से बाते करते हैं हाँ बच्चे अपना नाम बताओ मेरा नाम है संजना अपटे तुमको पता है कि भारत सरकान ने एक दिन की लागडाउन के गोशड़ा की है आप इस लागडाउन का किस तरह पालन कर रही हूँ अपने अगल बगल बच्चों को भी समझाती हूँ बाहर मज़ाओ और एक दूसरे एक साथ मत खेलो अगर खेलोगे तो तु उन लोग उन लोग को सर्दी खासी दुखाम होगा तो तुमें भी आ जाएगा बच्ची आप किस क्लास तो पढ़ती हो जैसा कि देख रहे हैं इस बच्ची ने कितनी अच्छी जनकाली दी है एक हमारे पास एक छोटा बच्चा भी उनसे कुछ बाते करते हैं हाँ बच्ची अपना नाम बताओ तुम साबून से हाथ दोते हो और बाहर में माक्स होगार कर जाते हो जाते हैं तो माक्स लगा कर जाते हैं ओके जैसा कि आप देख रहे हैं गरमी चेतर के ओरते अपने घर में बैटकर साब सफ़ाय का भी से ध्यान दे रही हैं और घर में बैटकर मुगों अगरा देखकर अपने मरणजन कर रही हैं हाँ बताईये मैं जिसे के लिवठी सरकाव में जो कीा है लेकिन जनता को नहीं भाणा चाहिए क्योंकि तुरा कEr अठाएंगे लेकिन इस से ने मुत्ति पाज़ा जाता है बीजिए नहीं इठा रहे हैं अपनी घर में दो दिन, तीन, तीन, चार दिन थोड़ा कमी भोजन करके अपना देटीट करें, लेकिन पुस्तो जनता को कश्णाने, बाहर नहीं जाना चाहिए। धन्यवाद, फास्टिव इंडिया से, मैं सैंस नवर्मा, एरिया इंचार, सियोर्मा, नमस्कार। वक्त हो चला है, एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाईएगा, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। पुलिस की सहयोग जिहां उत्तराखन के उधम सिंग नगर जिले के गदरपूर पुलिस द्वारा पैदल चल है। पुलिस का राज्य पुस्प पहुचाए जाने के लिए उनके द्वारा इंतजाम किया गया, इससे पुल्व सभी आतरियों को पुलिस द्वारा खाना भी खिलाए गया। थाना द्यक जस्विंदर सिंग ने कहा कि दूर दराश्य आने वाले एवं बिभिने स्थानों पर फसे लोगों को उनके गंतब्य तक पहुचाने के लिए हर संभो प्रयास किया जा रहा है। गदरपूर थाना द्यक्ष ने लोगों से अपिल की कि लोग अपने घरों में रहें बेवजह ना निकले नहीं तो उनके उपर धारा 188 के तद बैधानिक करवाई की जाएगी। देखे गदरपूर से रानूर अली की ये रिपोर्ट। वाले ऐसे कमर्शल वाइकलों को रुखवा करके उन में जो सीटों के हिसाब से उन में जो है यात्रियों को बठा करके यहां से सीधा रादा सौमी सरसंग भ्यास भूदरपूर बिजवाया जा रहा है वहाँ पे जिला इस तर से कैम्प कि एक करा जा रहा है इनको इनको पूर्टी के लिए घरों के बाहर निकल रहे हैं कई बार लोगों को टाइम का पता नहीं लेग पा रहा है तो हम सब को बता रहे हैं लगा दार आनूंस्मेंट जा रही है और यदी कोई लोग अपनी मौज मस्ती के लिए खाली हावारा गर्दी के लिए अगर लौको फॉलो कर रहे हैं और तोड़ रहे हैं तो उनके खिलाब अभ्योग जर्च करके वैदानी करवाई की जाए हैं ममीर है मंद हरी दवार से आ रहे हैं और ठेकेदार था उसने हमारी कोई मतनी करी कमरे लेकर दे दिया उसमें और पैसे खाने के लिए दिए पुलिस का आपको ये गिये देली के सेरगपा एक परिवार कॉरोना वाइरस के कालब मरीके गागार पर पहुँच गया है इस परिवार का कहना है कि हम दो दिन से भूखे हैं वार अट कमाने वाला कोई नहीं है और ठांघभी तूटा हुआ है और अनका गहर में दाना ही नहीं है ऐसे में हम परिसाने को पर आपको आपको पड़ेंगे हैं आपको ज्यादा परिशानी आपको अब खाने पीने के हचा फिर्बाट शीक जा रही हैं अभी तक खाने का कोई प्रवंद निए आपके लिए आपके लिए किसी ने किसीतरह को कोई प्रबंदर नहीं किया और कुछ कहना चाहेंगे अब कुछ है नहीं तो करें खर्चा क्या करें कायकर क्या करें कि इस बुलेटिन में बस खबरे यहीं तक मिलते हैं कुछ खास खबरों संग तब तक के लिए हमें दे इजाजत यदी चैनल को आप फेस्बूक यूटूब ट्वीटर इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो कमेंट लाइक सेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें कर दो कि ब्सक्राइब कर रहे हैं तूर आप गहे हैं तो कमेंट यूटे जए हैं तो कर दो